नमस्कार सभी को। The rise of nationalism in Europe, ये हमारा थर्ड पार्ट है इस वीडियो का। आप नोटबुक पेन लेके बैठिए। आज हम इस चैप्टर के सबसे इम्पोर्टेंट जो पार्ट है उसको करने जा रहे हैं, unification of Italy and Germany and tension of Balkan state. Let's start please. The unification of German. भाई German unification was long and the complicated process. The Germany unification जो है वो बड़ी ही कॉम्प्लिकेटेड है और जनरल बड़ी ही है। क्यों? क्योंकि जर्मन जो है वो बहुत सारे टुकड़ों में बटा हुआ है। साथ में इसकी जो स्टेट है उसको अलग अलग जो राज्य हैं, जैसे ऑस्ट्रिया है, डेनमार्क है या फ्रांस है, इन्होंने कब्जा कर रखा है। अब जब तक इनको नहीं हराया जाएगा जब तक जर्मन कुछ नहीं कर सकते। तो बड़ी ही डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम्स है। हालांकि ये डिफ़िकल्ट वर्क है जर्मनी के लिए, लेकिन ये टफ नहीं है, डिफ़िकल्ट है। और इसका जो यूनिफिकेशन का क्रेडिट है goes to Bismarck. Bismarck is the Prussia chief minister. सैन्य जो सेनापति है वो भी है, चीफ मिनिस्टर भी है। इन्हें तीन युद्ध fought three war unify the German, और ये तीन है Danish, Prussian, Austro Prussian and North German confederations, ये बनाता है। और उसके बाद लास्ट जो युद्ध है वो लड़ा जाता है फ्रांस के बीच। तो let's start. तो फर्स्ट जो वॉर है उसकी हम बात करते हैं, बड़ी ध्यानपूर्वक सुनना और नोट करते चलना जो हम आपको समझा रहे हैं। Danish Prussian war. अब देखिए ये डेनमार्क जो है उन्होंने दो जो स्टेट हैं वो है Schleswig Schleswig and Holstein, ये है। यहाँ पे क्या है, ये दोनों राज्य ऐसे हैं जहाँ पे जर्मन लोग भी रहते हैं। और यहाँ पे डेनमार्क जो है, जो डेनिश है यानी कि डेनमार्क जो है वो यहाँ पे रूल करता है। अब यहाँ पे रूल करता है तो अब बिस्मार्क जो है वो एक पॉलिसी अपनाता है कि जो आर्मी है उसको टेस्ट करना चाहता है। साथ में वो डेनिश को तो हरा सकता है, लेकिन ऑस्ट्रिया जो है वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में। इसलिए वो क्या करता है, अपनी आर्मी को जांचने के लिए और थोड़ा स्ट्रोंग बनने के लिए, अपनी पोजीशन को स्ट्रोंग करने के लिए वो ये निर्णय लेता है कि हम पहले ऑस्ट्रेलिया से नहीं भिड़ेंगे, हम किसी और देश से भिड़ेंगे ताकि हमारी जो पोजीशन हो थोड़ी स्ट्रांग हो जाए। इसलिए वो पहला युद्ध लड़ता है डेनिश पर्शियन।
और इसमें क्या करता है कि वो यूनिफिकेशन को कर सके, इसलिए वो ये युद्ध लड़ता है। और अब इस युद्ध में क्या हो सकता है कि यहाँ पे जो डेनमार्क का जो अधिकार था, लेकिन यहाँ पे जो जर्मन है, जो जर्मन है वो उस जर्मन जो सिटीजन्स हैं, यानी कि ये कह सकते हैं जर्मन नस्ल के लोग यहाँ पे रहते हैं, लेकिन यहाँ पे वो बिस्मार्क जो है ऑस्ट्रिया को युद्ध में ना खींचते हुए सीधा डेनमार्क के साथ युद्ध लड़ता है और डेनमार्क के साथ युद्ध लड़ते हुए वो इनके साथ एक संधि भी करता है। अब संधि क्या करता है, अगर मैं विस्तार से आपको बताऊं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं शॉर्ट में आपको बताना चाहूँगा कि अब बिस्मार्क क्या करता है, इनके साथ एक गेस्टाइन की संधि कर लेता है और गेस्टाइन की संधि करने के बाद जो होल्स्टीन और स्लेसविंग है वो दोनों स्टेट किसको मिल जाते हैं, मिल जाते हैं जर्मन को। इससे क्या होता है, इसी युद्ध में एक घटना भी घटित होती है। क्या होता है कि इनका जो किंग है वो मारा जाता है और किंग मरते ही जो है बिस्मार्क की जो पोजीशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाती है पर्शिया के अंदर, और बहुत सारे यूरोपियन जो रॉयल्स हैं वो उसका साथ देने के लिए तैयार भी हो जाते हैं और वो छोटे छोटे जो किंग थे, टेरिटरीज, वो इंडिपेंडेंट होने भी स्टार्ट हो जाती है। अब यहाँ पे ये युद्ध जीत चुके होते हैं और युद्ध जीतने के बाद इनके साथ संधि की जाती है डेनमार्क के साथ, और डेनमार्क के जो दोनों एरिया हैं वो जर्मन में शामिल हो जाते हैं। इससे दोनों दो बात होती है कि स्ट्रॉन्ग भी बनता है और साथ में उसकी ऑस्ट्रिया को थोड़ा सा दिखा भी देता है कि हम यूनिफिकेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। अब दूसरा जो युद्ध है वो ऑस्ट्रिया के खिलाफ है, ये ज़रूरी था। अब इसमें होता क्या है ऑस्ट्रिया में, अब during the seven week war Austria was totally crushed by the Prussian forces at the battle of Sadow, S A D O W. इस युद्ध में पूरी तरह से जो ऑस्ट्रिया की आर्मी है उसको क्रश कर दिया जाता, मार दिया जाता है, और जर्मन आर्मी के द्वारा जो ऑस्ट्रिया है उसको बाहर कर दिया जाता है। और बाहर करते ही वहाँ पे ऑस्ट्रिया जो है वो युद्ध हारती है। इसको सेडोवा मैंने बताया आपको युद्ध कहा जाता है, और इसी के साथ यह युद्ध समाप्त हो जाता है और ये सेवन वीक चलता है, इसलिए इसको सेवन वीक वॉर भी कहा जाता है। और इसी के फल मतलब कि ये युद्ध जीतते ही इनके बीच एक टेरिटरी होती है जो होती है प्राग की, प्राग की संधि होती है। अब इनके बीच ये टेरिटरी होती है और टेरिटरी के कारण जो ऑस्ट्रेलिया है अब वो उनके जो राज्य जो टेरिटरीज ले रखे थे वो छोड़ के जाने को तैयार हो जाता है और दोनों ही एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। इसी के फलस्वरूप नेक्स्ट जो स्टेप आता है वो बिस्मार्क बनाता है नॉर्थ जर्मन कन्फेडरेशन। जर्मन का उत्तरी जो है वो भाग है, उत्तरी राज्य, जो कि संख्या है इनकी इक्कीस। अब ये इक्कीस राज्यों की संख्या है, इसको साथ में लेकर चलता है और बिस्मार्क जो कि पर्सिया है, पर्सिया के साथ ये राज्य भी मिल जाते हैं। अब ऑस्ट्रिया जो है ये इनसे जा चुका है और ऑस्ट्रिया से ये इनका इंटरफेरेंस नहीं है क्योंकि पहले ऑस्ट्रिया के कब्जे में थे, अब ये बन जाते हैं। अब धीरे धीरे क्या करते हैं, अब इनका जो अध्यक्ष बनता है यानी कि इनका चेयरपर्सन जो बनता है वो पर्सिया का जो चीफ मिनिस्टर है, यानी कि इनका जो राजा है, ये चीफ मिनिस्टर तो बिस्मार्क है, इनका राजा है, उनको चेयरपर्सन बनाया जाता है। अब चेयरपर्सन बनते ही ये क्या करते हैं, अब नॉर्थ तो पूरा कब्जा कर लिया, अब ये करेंगे साउथ की तरफ। अब साउथ जो जर्मनी है उसको अंडर करना है। अब जैसे जैसे ये जाते जाएंगे अब क्या करेंगे, अब आर्मी इनकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गई है, अब इनको ज़बरदस्ती ये जीतना स्टार्ट कर देते हैं और जैसे जैसे ये जाते हैं ये पूरी जर्मनी को अपने अंदर शामिल कर लेते हैं। और यही कारण है कि वहाँ पे क्या होता है कि धीरे धीरे पूरी जो कंपनियाँ हैं वो पूरी तरह से जर्मनी के अंडर आ जाती हैं। क्या कहता है ये जो बिस्मार्क जो है अब रेडी हो जाता है किसके साथ युद्ध करने के लिए, फ्रांस के साथ युद्ध करने के लिए, क्योंकि फ्रांस अब बच गया है जिसको उसने हराना है। अब जैसे ही फ्रांस को हराया जाएगा वैसे ही यूनिफिकेशन इनकी। होता क्या है कि जब ऑस्ट्रिया के साथ युद्ध लड़ा जा रहा था तो उस समय फ्रांस का जो शासक है, रूलर है, वो है Napoleon third. Napoleon third attack नहीं करता है पर्सिया पे, तो इनके बीच एक संधि हो जाती है। अब होता क्या है, उसी दौरान एक और घटना घटती है कि स्पेन के अंदर लोग जो है ना अपने राजा और रानी को सत्ता से बाहर कर देते हैं, थ्रोन आउट कर देते हैं, वहाँ रिवोल्ट हो जाता है। अब होता क्या है कि वहाँ पे जो बिस्मार्क है, अब बिस्मार्क अब एक जर्मन कैंडिडेट का नाम वहाँ पे क्या कर देता है, उस थ्रोन के लिए सुझाव देता है कि जो वैकेंट पोजीशन है स्पेन के अंदर वहाँ पे कोई जर्मन व्यक्ति बैठा दिया जाए। इससे क्या होता है, नेपोलियन जो है वो गुस्सा हो जाता है। अब नेपोलियन जब एग्री होता है तो वो डिक्लेयर कर देता है वॉर अगेंस्ट पर्सिया। अब फ्रांस ने डिक्लेयर कर दिया पर्सिया के अगेंस्ट युद्ध। अब पर्सिया क्या है, अब पर्सिया काफ़ी स्ट्रोंग है। अब पर्सिया का मतलब पूरी जर्मन। अब जर्मन ने इस पर अटैक करता है और पूरी तरह से फ्रांस को ये हरा देता है और ये युद्ध बोला जाता है सेडान का युद्ध। किसका युद्ध बोला जाता है? सेडान।
बैटल ऑफ सेडान बोला जाता है और इसमें पूरी तरह से इनको हरा दिया जाता है। और वहीं पे एक छोटी सी संधि होती है, ट्रेटरी होती है इन दोनों के बीच में, उसे बोलते हैं फ्रैंकफर्ट। फ्रैंक फर्ट की ट्रेटरीज होती है इनके बीच में। और जो फ्रांस है, फ्रांस के पास जो लयास दो क्षेत्र थे, लयास और लोरेन, ये क्षेत्र भी अब क्या हो जाते हैं, परसा को मिल जाते हैं। और फाइनली जो है अब यूनिफिकेशन कंप्लीट हो जाते हैं। और बाद में जो है यहाँ का जो विलियम विलियम जो फर्स्ट है उनको जर्मन का जो शासक है, सम्राट है, वो अनाउंस कर दिया जाता है। और इस प्रकार पूरी तरह से ये जर्मनी की जो यूनिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाती है। और इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं वो बिस्मार्क करते हैं, क्योंकि बिस्मार्क ने ही एक पॉलिसी अपनाई है ब्लड एंड आयरन की, रक्त और लोह की नीति। इसके बेस पे ये पूरी तरह से क्या कर लेते हैं, जर्मन यूनिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है eighteen seventy one. Unification of Italy. अब इटली की यूनिफिकेशन को हम दो तरह से पढ़ सकते हैं। एक तो डायरेक्टली इसके इवेंट को देख सकते हैं, दूसरा तरीका है कि हम इनकी तीन पर्सनैलिटी हैं, इन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, अलग अलग तरह के नेचर के लोग हैं और इनके हम अगर पर्सनैलिटी पढ़ें, इनका रोल पढ़ लें तो उससे भी हम क्या करते हैं, यूनिफिकेशन लिख सकते हैं। अगर एग्जाम में यूनिफिकेशन की आता है explain of unification of Italy, तो आप दो तरह से लिख सकते हैं कि इवेंट वाइज आप लिख सकते हैं, दूसरा इनके रोल्स लिख के आप यूनिफिकेशन को बता सकते हैं। दोनों ही आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, फुल मार्क्स आपको मिलते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Giuseppe Mazzini, Giuseppe Garibaldi and Cavour. Mazzini जो है एक तरह से फिलोसफर हैं और सीक्रेट जो सोसाइटी है उनके इस्टेब्लिशमेंट करते हैं। जूसेप गैरीबाल्डी जो है एक सेनापति हैं। कैवूर क्या है, ना तो ये फिलोसफर है ना ही ये क्या है ऐसे सेनापति हैं, वॉरियर हैं, ये हैं डिप्लोमेट। तो इन तीनों की वजह क्या होती है, यूनिफिकेशन इटली की हो जाती है। स्टार्ट करते हैं जूसेप मैजनी। अब मैजनी क्या है, आपको बताया था कि इनका जन्म जो होता है अठारह सौ पाँच में क्या होता है, जनेवा में होता है। अब ये गुप्त जो है सीक्रेट रिवोल्यूशनरीज हैं और इनकी जो है ये दो संस्थाएं बनाते हैं, Young Italy and Young Europe. अब दोनों ही संस्थाएं लोगों को अवेयर करती हैं और ये लोगों को अवेयर करते हैं, यंग जो पीपल हैं उनके अंदर नेशनलिज्म की जो सेंस है ये डेवलप करते हैं। इन्हीं की बदौलत लोग रिवोल्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और इन्हीं की वजह से क्या होता है कि दो ऐसी इवेंट होते हैं जो कि काफ़ी हिस्ट्री जो यूनिफिकेशन ऑफ इटली है उसमें काफ़ी वो करते हैं। क्या करते हैं, अठारह सौ अड़तालीस के अंदर क्या होता है, वियना की क्रांति, रिवोल्यूशन इन क्रांत वियना एंड मैटरनिक जो है वो ऑस्ट्रिया को छोड़ के भाग जाते हैं, जिससे ये इनका रोल वहाँ पे काफ़ी अहम था। तो इटली के अंदर भी ये ऐसे ही रिवोल्ट करवाने में काफ़ी भूमिका अपनी निभाते हैं। जो यूनिफिकेशन में जो रोल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरा आता है कैवूर। कैवूर क्या है, ये जो है इटली यूनिफिकेशन में है इनको जाता है क्योंकि इन्होंने बड़ा ही डिप्लोमेटिक वे में जो है युद्ध जीते हैं। इन्होंने क्या किया कि इनकी जो है इनकी डिप्लोमेट नीति के कारण ही क्या हुआ था, वो war against France and Austria through his diplomatic ways. तो इनकी वजह से ही इस तरह से हमने इटली ने दोनों ही स्टेट यानी कि ऑस्ट्रिया और फ्रांस उस समय काफ़ी स्ट्रॉन्ग माने जाते थे, दोनों युद्ध जीत लिए थे। अब थर्ड आता है इसमें जोसेफ गैरीबाल्डी। अब गैरीबाल्डी क्या है, इनको माना जाता है हीरो ऑफ रेड शर्ट, लाल कुर्ते के बादशाह। ये इन्होंने क्या किया था, जो पीजेंट है, पीजेंट्री जो अस्सी परसेंट जो क्लास होती है पीजेंट्री, उनको रेडी किया था। इन्होंने अपने विश्वास में ले लिया था और इन्होंने स्पेनिश जो रूलर्स हैं उनको उखाड़ फेंका था और इनके इटली की जो स्पेनिश के अंडर जो टेरिटरीज है उनको कहीं ना कहीं इन्होंने आज़ाद करवा लिया था। जोसेफ गैरीबाल्डी के कारण ही एटीन एटीन सिक्सटी के अंदर जो सिसिली और नेपल्स में जो रिवोल्ट हुए थे उनकी बदौलत वहाँ पे जो शासक था उसको राजगद्दी से बाहर फेंक दिया गया था और वहाँ जो है गैरीबाल्डी की वजह से ही वहाँ पे इटली ने जो है दोनों सिसिली और नेपल्स पे राज कर लिया था। और इस तरह से तीनों की हेल्प से जो इटली है, इटली सेवन जो स्टेट में बटी हुई थी, दो की वजह से इन्होंने, दो इन्होंने और कुछ को इन्होंने, तो हेल्प से ये सेवन जो स्टेट थी इनको अपने आप अंडर सीज कर लिया था, अंडर कंट्रोल कर लिया था, यूनिफिकेशन कंप्लीट हो गई। फिर भी इसके बारे में थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। Like German, Italy too had long history of political fragmentation. कि इटली जैसे जर्मनी की हिस्ट्री की बात हम करते हैं वैसे ही यहाँ पे भी बहुत सारे राजनीतिक रूप से टकराव देखने को मिलते हैं। अब इटली इटालियंस जो हैं वहाँ पे बहुत सारे वंश चले हुए हैं। मल्टी नेशनल जो हैं हब्सबर्ग एम्पायर, यानी कि तरह तरह के छोटे छोटे सेवन स्टेट में डिवाइड है और अलग अलग किसी ऑस्ट्रिया का है, कहीं पर स्पेन का है, कहीं ऑस्ट्रिया ने, कहीं फ्रांस ने, ऐसे इनके सीज आउट कर रखा है।
अब इनको आउट करने के लिए तीनों पर्सनैलिटी जो अभी मैंने डिस्कस किया ये हेल्प करते हैं। क्या है, Italy was divided into seven state. Italian language did not acquire one common form and still many regional and local variation. और इसमें भी क्या है, बहुत सारी वेरिएशन देखने को मिलती है। अब इतनी वेरिएशन होने के कारण ही क्या है, वो डिवाइड है, डिवाइड है तो यूनिटी नहीं है, नेशनलिज्म नहीं है। लेकिन जूसेप मैजनी जो आते हैं ये क्या करते हैं, क्या करते हैं कि इन्होंने जो संस्थाएं बनाई उनके द्वारा ये क्या करते हैं और प्रोग्राम लॉन्च करते हैं यूनिटरी इटालियन रिपब्लिक, कि वहाँ के जो हैं कि लोगों को अवेयर करते हैं उनके राइट्स के प्रति, उनकी जो रिवोल्ट है, जो उनके पॉलिटिकल राइट्स हैं उनको कैसे लिया जा सकता है, उन सीक्रेट सोसाइटी के थ्रू ये करते हैं और ये अपने गोल्स को पा लेते हैं। हालांकि the failure revolutionary uprising both eighteen thirty and eighteen eighty forty eight के दोनों में ही ये हालांकि हो जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये नहीं था कि अब ये नीचे गिर जाएंगे, नहीं। अब सार्डिनिया और पीडमोंट वहाँ के बहुत इम्पोर्टेंट राज्य हैं जहाँ पे विक्टर एमेनुअल सेकंड राज करते हैं, और ये सार्डिनिया और पीडमोंट जो है ना यही वहाँ यूनिफिकेशन ला सकते हैं। और बिस्मार्क जो है यहाँ के स्टार्ट करते हैं कि हम युद्ध लड़ेंगे, और सार्डिनिया और पीडमोंट के जो सेनापति हैं वो वही कहते हैं कि हम युद्ध लड़ेंगे अंडर किसके, विक्टर एनुअल सेकंड के, और इटालियन स्टेट जीत जाती है और यूनिफाइड हो जाती है। Italian offer them possibility economic development and political domains, और बाद में वो economic development and political domains start कर देती है। और Italians neither revolutionary and not democrat, और बाद में वो कहते हैं कि हम ना तो ऐसी इटालियंस जो थे ना तो रिवोल्यूशनरी इतने थे ना ही डेमोक्रेट थे, लेकिन इन तीन पर्सनैलिटी की वजह से ही ये युद्ध जीत देते हैं, क्योंकि वहाँ पे रिवोल्यूशन भी करवाए जाते हैं, सीक्रेट सोसाइटी बनाई जाती है, लोअर जो पीजेंट्री उसकी हेल्प ली जाती है, डेमोक्रेसी भी वहाँ सॉरी डिप्लोमेटिक रूप से भी वो तैयार रहते हैं, डेमोक्रेट नहीं थे। Italian population among whom rates to literacy were high remained blissful unaware of the liberal nationalist ideology. और ये वो बता रहे हैं कि इटालियन यूनिफिकेशन हो गई, लेकिन वहाँ पे ये बड़ी समस्याएं थी कि वहाँ की जो मोस्ट ऑफ पॉपुलेशन थी जो अनएजुकेटेड थी, उनको पता ही नहीं था कि भाई वो अनअवेयर थी कि नेशनलिज्म क्या है, उदारवाद क्या है, इंडिविजुअल फ्रीडम क्या है। लेकिन with the help of three personality वहाँ पे यूनिफिकेशन डन हो जाती है। अब आता है विजुअलाइजिंग the nation.
विजुअलाइजिंग, चित्रात्मक रूप से प्रस्तुत कर देना, विजुअलाइज कर देना, उसको देख लेना। While it was easy enough to represent ruler through a portrait of state, ये बड़ा ही इजी है कि भाई जो रूलर हैं उनको पोर्ट्रेट के थ्रू या स्टैचू के थ्रू हम दिखाते हैं। आप भी देखते हैं ना कि बहुत सारे हमारे जो प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं या महात्मा गांधी जी हैं, उनके जगह जगह पर अम्बेडकर जी हैं, उनके स्टैचू लगाए जाते हैं। ये क्या है? Visualising the nation. हम पुरानी जब हम अपनी हिस्ट्री की हम बात करते हैं, नेशनलिज्म की, हम इंडिया की बात करते हैं, फ्रीडम स्ट्रगल की बात करते हैं, तो हम भारत माता का फोटो लगा के चलते हैं। क्या है वो? Bharat Mata is the sense of developing ना, क्या आइडेंटिटी है वो एक तरह से। तो वो एक सिंबल है जो लोगों को गैदरिंग कर सकता है, इकट्ठा कर सकता है, एक आइडेंटिटी दे सकता है। तो वैसे ही नेशन को विजुअलाइज करना स्टार्ट कर दिया था। In other word they represented country as it if were a person, कि वो कंट्री को इस तरह से रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देते हैं कि ये एक पर्सन है, कोई व्यक्ति है जिसको हम दिखा सकते हैं। जैसे भारत माता, अब भारत माता कोई है नहीं ना, लेकिन हम अपने देश को भारत माता के सेंस में डेवलप कर रहे हैं। तो ये क्या है, एक विजुअलाइजिंग क्या है, एक ऐसी आइडिया है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, किसी कंट्री को किसी पर्सन के थ्रू क्या कर लेते हैं, प्रेजेंट करते हैं। A nation were then portrayed as a female figure, और ज़्यादातर जो फीमेल फिगर को यूज किया गया है। The female figure became a allegory of the nation, और उसकी एक सिंबल बन गया, एक एलेगोरी बन गया, उसका प्रतीक बन गया। बहुत सारे आप हैं जो वो यूज करना स्टार्ट कर दिया। अब आप मुझे ये बताना कि अब फीमेल फिगर को क्यों यूज किया गया, भाई मेल फिगर को क्यों नहीं यूज किया गया, अब फीमेल फिगर को ऐसे क्यों यूज किया गया था, मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट अब आता है नेशनलिज्म एंड the imperialism. अब नेशनलिज्म तो मैंने आपको समझाया था कि a sense of belongingness, a identity prove करना, देश के प्रति प्यार होना ही क्या है नेशनलिज्म, वो सेंस डेवलप होना ही नेशनलिज्म। इंपीरियलिज्म क्या है, इसको बोलते हैं साम्राज्यवाद। ये क्या है, अब a political system in which a rich and a powerful country control the other country. इसके अंदर क्या होता है, एक पावरफुल कंट्री है जो दूसरी कंट्री पे राज करना चाहती है, ठीक है। उसके अंदर क्या करती है वो, which are not to as rich and powerful itself, जो अपने आप में पावरफुल नहीं है, लेकिन वो पावरफुल कंट्री दूसरी जो है पुअर कंट्री पे क्या करती है, आके राज करना स्टार्ट करती है। धीरे धीरे वहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन को, इकोनॉमिक सिचुएशन को क्या कर लेती है, अंडर कंट्रोल कर लेती है और धीरे धीरे क्या कर लेती है, फिर अपने अंदर एक्सप्लॉइटेट करना वहाँ के रिसोर्सेज को स्टार्ट कर देती है। Imperialism is a policy or ideology extending a country rule over the foreign nation. Often a military forces are gaining political and the economic control of the others area. कि इसके अंदर क्या होता है, ये एक पॉलिसी बना लेते हैं, एक आइडिया है, एक विचारधारा है जिसके अंदर क्या करता है, एक कंट्री है जो भी पावरफुल है या रिच कंट्री है, वो दूसरी जो फॉरेन दूसरे जो देश हैं उन पर राज करना स्टार्ट कर देती है, उस पर क्या कर लेती है, अपना आधिपत्य स्थापित कर लेती है। और क्या करती है, वो प्यार से नहीं करती है, वो क्या करती है, मिलिट्री फोर्सेस से वहाँ की जो है पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंट्रोल अपने अंदर ले लेती है, वहाँ के रिसोर्स को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करना स्टार्ट कर देती है, अपने फायदे के लिए काम करना स्टार्ट कर देती है। This is the last and the most important part of this chapter, Balkan issues. क्या होता है बाल्कन जो are at present day Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Serbia, ये जो इलाका है वो क्या है प्रेजेंट डे का, वो बाल्कन स्टेट कहे जाते थे। अब यहाँ पे क्या था, ओटोमन एम्पायर था और इनको मोस्टली स्लैव्स बोला जाता था। इनको जो यूज किया जाता था वो स्लैव्स बोला जाता था, स्लैव्स कंट्री इनको बोला जाता है आज भी। तो यहाँ पे ओटोमन एम्पायर होता था। अब क्या करता है यहाँ पे रोमांटिक नेशनलिज्म आता है जो क्या करता है, रीजन और साइंस को रिजेक्ट करता है और वहाँ लैंग्वेज कल्चर बेस पे मूवमेंट चलाता है। और वहाँ पे क्या होता है, जब अब यहाँ पे धीरे धीरे नेशनलिज्म आना स्टार्ट हो जाता है और नेशनलिटी ब्रोक होनी स्टार्ट हो जाती है, लोग इंडिपेंडेंट होना स्टार्ट हो जाते हैं। ओमन ऑटो ओटोमन रोम एम्पायर जो है वो यहाँ पे वीक हो जाता है और उससे ये धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, आज़ाद होना स्टार्ट हो जाते हैं। ये आज़ाद होने के बाद अब न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री है ये, तो यहाँ क्या होता है, अब ये अपने आप को डिफाइन करते हैं अपनी आइडेंटिटी को और अपने आप को इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं दूसरी कंट्री को। और धीरे धीरे इनके अंदर क्या आ जाती है, ये सेंस भी डेवलप हो जाती है कि न्यू कंट्री है तो हम तो अपनी जो एरिया है उसको एक्सपेंड करें। इनके अंदर ये सेंस आ जाती है इंपीरियलिज्म की, साम्राज्यवाद की, कि हम हम तो आज़ाद हो गए, अब दूसरी जो कंट्री है उस पर हम क्या कर ले, राज कर लें। लेकिन इसी के साथ जो यूरोपियन जो कंट्री है, चाहे रसिया है, जर्मनी है, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रिया हंगरी है, वो भी ये चाहते हैं कि ये बाल्कन जो स्टेट हैं ये न्यू मार्केट के रूप में हमारा काम आ सकते हैं, इसलिए वो भी वहाँ पे पहुँच जाते हैं। और वो भी चाहते हैं कि इनको बीच लड़ाई की जाए या इनको ज़बरदस्ती जीत लिया जाए और उन पर अपना राज कर लिया जाए। तो यही सिचुएशन क्या बन जाती है, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट बन जाते हैं।
और ये रीजन जो है वो क्या हो जाता है, टेंशन से भरपूर हो जाता है, क्योंकि हर किसी के मन में लालच आ जाता है कि हर कोई इन स्टेट को क्या करना चाहता है, कंट्रोल करना चाहता है और यहाँ के जो रिसोर्सेज उनको यूटिलाइज करना चाहता है। क्या कहता है, एट the same time ये साथ में आइडेंटिटी प्रूव करते हैं और Balkan region become a region of intense conflict and expansion of territories, या कंफ्लिक्ट होने स्टार्ट होते हैं, ये अपनी टेरिटरीज को एक्सपेंड करना चाहते हैं। At the same time, the great European powers, Russia, German, England, Austria and Hungary, were keen on taking the control of the Balkan regions since it is important from trade of point of view. कि भाई ये जो कंट्री है ये भी अब यहाँ पे आ जाते हैं ट्रेड कि यहाँ पे ट्रेड हो सकता है, इनको अंडर कर लीजिए और क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारे टेरिटरीज बन जाएंगी, साथ में यहाँ के रिसोर्सेज जो उनका यूटिलाइजेशन कर लेंगे। This led to series of war, और इन्हीं के कारण क्या होता है, बहुत सारे युद्ध होने वहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं इस रीजन के अंदर, और finally to the first world war. और यही कारण बनता है, यही वॉर्स जो हैं, यही सोच इंपीरियलिज्म की क्या बन जाती है, आके जाके फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का कारण बनती है। ये था बाल्कन स्टेट। कुछ होमवर्क है जो मैंने कुछ एक दो टॉपिक मैंने नहीं पढ़ाई है आपको, वो कर लेना। Frankfurt parliament and case of Britain, ये दोनों आप बनाइए, और साथ में notes on unification Germany and Italy, ये चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। ये चैप्टर आज आपका कंप्लीट होता है, और कुछ भी आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इस वीडियो को आप शेयर और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, thank you very much.